Good morning dear students, I hope you are fine. बेटा SST में हमारा चैप्टर 19 चल रहा है, India The Government. बेटा आपने इस चैप्टर को ध्यान से पढ़ा, रीड किया, समझा, आपको समझ में आ गया होगा बेटा कि इसमें क्या-क्या है, ठीक है। आपने बुक में से इसकी एक्सरसाइज भी लर्न कर ली होगी बेटा। आपका बेटा जो यूटी सिलेबस है ना, यूटी के अंदर आपका चैप्टर 19 आएगा, चैप्टर 18 आएगा और चैप्टर 17 आएगा बेटा, ठीक है। चैप्टर 17, 18 और 19 ये आपको अच्छी तरह से बेटा समझने हैं, बुक में से अच्छी तरह से रीड करना है बेटा, ठीक है, क्योंकि आपका जो पेपर होगा ना वो ऑप्शनल होगा, ठीक है। तो आपको बुक में से अच्छी तरह से लेसन को रीड करना है बेटा, ठीक है। तीनों लेसन रीड करेंगे। अब देखिए बेटा, आज हम इस चैप्टर के कर रहे हैं क्वेश्चन आंसर। देखिए India The Government, first question है बेटा, डिफाइन द वर्ड गवर्नमेंट। जो वर्ड गवर्नमेंट है ना, इसको डिफाइन करना है कि ये क्या होता है बेटा। क्या होती है बेटा गवर्नमेंट? गवर्नमेंट जो है किसी भी स्टेट की एक गवर्निंग बॉडी होती है, उसको चलाने के लिए, किसी भी स्टेट को चलाने के लिए जिस बॉडी, जिस सिस्टम की ज़रूरत होती है ना, वो क्या होता है बेटा, गवर्नमेंट होता है। तो देखिए इसका आंसर क्या बना, the government is the governing body of a state या ऑफ ए कंट्री। कंट्री हो, स्टेट हो, आप कुछ भी बोलिए बेटा, ठीक है। समझ में आ गया कि क्या होता है government. The government is the governing body of a state बेटा। नेक्स्ट है, what are the main types of government. Government की मेन टाइप्स कौन कौन सी है, कितनी टाइप की गवर्नमेंट होती है बेटा। तो बेटा आपने लेसन पढ़ा था, उसमें पढ़ा था आपने कि गवर्नमेंट जो है टू टाइप की होती है, एक होती है सेंट्रल गवर्नमेंट, दूसरी होती है बेटा स्टेट गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट एक पर्टिकुलर कंट्री को गवर्न करती है, जबकि जो स्टेट गवर्नमेंट है ये एक स्टेट को गवर्न करती है बेटा, ठीक है। देखिए आप, the main types of government are, number one हो गया सेंट्रल गवर्नमेंट, दूसरा हो गया स्टेट गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट को हिंदी में केंद्र सरकार कहते हैं, जबकि स्टेट गवर्नमेंट को राज्य सरकार कहा जाता है। नेक्स्ट है बेटा, who is the head of central government. Central government का हेड कौन होता है बेटा? तो बेटा सेंट्रल गवर्नमेंट का हेड होता है प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। हमारा जो प्रधानमंत्री है ना वो होता है। और अब हमारा प्रधानमंत्री कौन है बेटा? अब है हमारा प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी। अगर ये पूछा जाए बेटा कि स्टेट गवर्नमेंट का हेड कौन होता है बेटा, तो स्टेट गवर्नमेंट का हेड होता है चीफ मिनिस्टर। और टुडे जो हमारे, सॉरी बेटा, प्रेजेंट में जो हमारे चीफ मिनिस्टर हैं वो कौन है? मनोहर लाल खट्टर। तो मनोहर लाल खट्टर जो है स्टेट गवर्नमेंट के हेड है फिलहाल, और सेंट्रल गवर्नमेंट के हेड है prime minister means Shri Narendra Modi बेटा।
नेक्स्ट है बेटा what is the state government state government क्या होती है? देखिए, क्या है? What is the state government राज्य सरकार क्या होती है बेटा? क्या होती है बेटा? देखिए the state government is the governing body of a particular state wish particular विशेष राज्य विशेष के लिए जो गवर्नमेंट होती है ना, उसको क्या कहा जाता है बेटा? स्टेट गवर्नमेंट कहा जाता है। ओके नेक्स्ट है बेटा name the two houses of parliament क्या कि हमारी जो पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट मीन संसद, जो हमारी संसद है ना, इसके टू हाउसेज कौन कौन से हैं? तो बेटा इसके दो सदन होते हैं, टू हाउसेज, और इन्हें हिंदी में सदन कहा जाता है बेटा। इसके दो सदन होते हैं, टू हाउसेज कौन कौन से हैं बेटा वो? लोकसभा एंड राज्यसभा। देखिए अब टू हाउसेज ऑफ़ पार्लियामेंट क्या क्या है बेटा? लोकसभा और राज्यसभा बेटा, ठीक है? तो बेटा ये आपके फाइव क्वेश्चन हैं जिनको आपको क्या करना है, अपनी फेयर नोटबुक में सुंदर सुंदर राइटिंग में लिख लेना है और साथ में बेटा लर्न भी कर लेना है। फिर से देखिए, फ़र्स्ट है डिफाइन the word government, क्या हो गया? The government is the governing body of a state. Next है what are the main types of government, government की मेन टाइप्स कौन कौन सी हैं बेटा? तो गवर्नमेंट की मेन टाइप्स है बेटा central government and state government. Next है who is the head of central government, कौन है बेटा? प्राइम मिनिस्टर। कौन है? Prime minister. Next है what is state government, state government क्या होती है बेटा? ये होती है governing body of a state, governing body of a state, governing body of a particular state बेटा क्या होती है? State government. Next है बेटा name the two houses of parliament, तो बेटा पार्लियामेंट के टू हाउसेज कौन कौन से? लोकसभा एंड राज्यसभा बेटा, ठीक है बेटा। ये आपके फाइव क्वेश्चन हो गए हैं। आप क्या करोगे, इन फाइव क्वेश्चनों को बेटा ध्यान से समझ लोगे, समझने के बाद अपनी फेयर नोटबुक में राइट करोगे, सुंदर राइटिंग में करना है बेटा। और उसके बाद क्या करना, आपको लर्न करना है, लर्न करके अपनी रफ नोटबुक में लिख कर देखना है बेटा, ठीक है। ये आज का आपका वर्क रहेगा बेटा। ओके बेटा, thanks.